हेलो बच्चो आज का हमारा विशह है गनित और उप विशह है गनिना 10 से 15 तक प्रश्न एक गिने जोडे और फिर नीचे दिये गए रिक्त स्थान भरे आपको पहले चित्र में कुछ टोफिया दी गई है इनको आपको गिनना है और फिर इनका जोड़ करके आगे लिखना है जैसे पहले box में आपको कितनी टोफिया दी गई है दस टोफिया जमा आगे आपको एक टोफिय दी गई है तो आपको खाले box में लिखा एक और total हमें कितनी टोफिया है यह count करके हमें यहाँ पर लिखना है ग्यारा क्योंकि यह ग्यारा टोफिया हुए इसी तरह अगले पार्ट पर चलते हैं अब हम count करना start करते हैं एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस दस आइस क्रेम जमा आगे कितनी आइस क्रेम है एक दो दो आइस क्रेम टोटल कितनी आइस क्रेम हुई count करो पहले एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस ग्यारा बारा टोटल हुई बारा आइस क्रेम दस जमा दो बराबर बारा अगले पाट पर चलते हैं आगे हमें चैरी दी गई हैं हम इनको count करते हैं एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस पहले बोक्स में दस चैरी दी गई हैं और नेक्स बोक्स में एक दो तीन तीन चैरीज टोटल कितनी चैरीज होंगी count करें एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस ग्यारा बारा तीरा टोटल हुई कितनी चैरीज तेरा यहां हम खाली बोक्स में लिखेंगे थर्टीन दस जमा तीन तेरा एक्स पार्ट पर चलते हैं हमें ट्रेंगल दिये गए हैं पहले बोक्स में कितने ट्रेंगल हैं एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस दस ट्रेंगल और दूसरे बोक्स में एक दो तीन चार चार ट्रेंगल दस जमा चार टोटल कितने ट्रेंगल होंगे काउंट करें एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस ग्यारा बारा तेरा चोदा टोटल हुए चोदा प्रेंगल दव पार्ट इसमें हमें पत्ते दिये गए हैं पहले बोक्स में कितने पत्ते हैं एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस दस पत्ते जमा एक दो तीन चार पाच पाच दस जमा पाच टोटल कितने पत्ते हुए एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नू दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंडरा टोटल हुए पंडरा पत्ते प्रश्न दो बड़ी संख्या वालि गेंद को बनाए और उसमें रंग भरे आपको इसमें सबसे बड़े नंबर को बोल बनाना है और उसमें अपनी पसंद का कोई भी रंग भर सकते हैं तो कभाग में हम देखते हैं सबसे बड़ा नंबर कोन सा होगा दस पंडरा ग्यारा और चोदा में से कोन सा नंबर सबसे बड़ा होगा पंडरा तो पंडरा नंबर बोक्स में हम कलर करेंगे और इसको एक बोल की तरह बना देंगे तो आप इसमें अपनी पसंद का कोई भी कलर कर सकते है ख़भाग ख़भाग में हमें कौन से नमबर दिये गए है 11, 14, 13 और 12 इसमें हमें कौन सा नमबर बड़ा है 14 तो 14 नमबर को हम कलर करेंगे और बोल बना देंगे आगे चलते हैं गभाग गभाग में नमबर दिये गए है 13, 12, 10 और 11 तो सबसे बड़ा नमबर कौन सा होगा 13 तेरा नमबर में हम कलर करेंगे प्रश्न नमबर 3 गिन कर लिखो हमें यहाँ पर काउंट करना है और सामने खालिब जगे पर लिखना है पहले हमें कैंडी दी गई है तो इनको काउंट करके लिखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस तो हमने सामने लिखा दस अब हमें रैकेट दिये गए हैं इनको काउंट करते हैं तो तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा टोटल हुए बारा रैकेट यहां लिखेंगे बारे गः पार्ट में पैंसिल दी गई है पैंसिल को काउंट करते हैं एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा टोटल हुए तेरा पैंसिल गः पार्ट में टोफी दी हुई है टोफी इसको काउंट करते हैं एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा टोटल हुए ग्यारा टोफी दोपार्ट में स्माइली दी गई हैं स्माइली कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पार्ट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा टोटल हैं तेरा स्माइलीज जो पार्ट में हमें फिश दी गई हैं इनको काउंट करते हैं एक, दो, तीन, चार, पार्ट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा टोटल हुई पंदरा फिश रिक्त स्थान भरे, करपाट नो, नो के बाद आता है दस नमबर, दस के बाद ग्यारा, ग्यारा के बाद बारा इसी तरह ख़पार्ट में ग्यारा नमबर लिखा हुआ है ग्यारा के बाद कौन सा नमबर आएगा बारा बारा के बाद आएगा तेरा और फिर चोदा गपार्ट गपार्ट में पहले लिखा हुआ है बारा नमबर बारा के बाद आता है तेरा चोदा नमबर हमें दिया हुआ है चोदा के बाद आएगा पंदरा घपाट घपाट में दस नमबर दिया हुआ है दस के बाद लिखेंगे ग्यारे ग्यारे के बाद बारे बारे के बाद तेरा नीचे दिये गए गोलों की कुल संख्या को गिने और लिखें इसमें हमें जितने भी गोले दिये गए हैं उनको हमें काउंट करना है और इस सामने खाली बोक्स में लिखना है चलिए हम पहले गोलों को काउंट कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा तो टोटल हमारे पास कितने गोले हुएं, चोदा इसी के साथ हमारी आज की वक्षीट कम्प्लीट होती है अगर आपके वीडियो अच्छी लगो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए इस चैनल को सब्सक्राब कीजिए, थैंक यूँ